निवस्क्लिक में आपका स्वागत है हम आज चर्चा करेंगे जो बाला कोट में हमने एर स्ट्राइक्स किये हैं उसकी जो सैटलेट इमिजरी निकली है तजवीर निकली है उसका मकसद उसका मतलब क्या है और इसको बात करने के लिए हम रगुनंदन से बात करेंगे रगु य यह जो बातं आई है कि सैटलेट इमिजरी अभी वो प्लैनेट लप्स के तरफ से दिया गया है यह काफी डीटेल सैटलेट इमिजरी है जिसमें एक मीटर के नीचले रिजलूशन मिलता है तो इसको हाई रिजलूशन सैट्री डिमिजरी कह सकते हैं इसके मुताबिक बाला कोट के बे जो मदरासा जैशे मुहम्मद की तो इसलिए सवाल आया है कि सचमुच हमने क्या बंबारी की और उस पे कितना नुकसान हुआ यह तीन सो छे सो चार सो जो हम धेर करने की बाते कह रहे हैं जो फॉरंड सेक्रेटरी गोखले साब की पहला इंटर्व्यू से शुरू होता है उसका सच्चाई कहां तक है देखिए पहली बात तो यह है कि वायू सेना ने भी यह सपश्ट कर दिया है कि वहां पे लोग मरे नहीं मरे कितने मरे इसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते यह मर्शल धनवा ने कहा है तो अगर वायू सेना के पास इसके एरियल तस्वीरें हैं जो हवाई जाज ने ली होंगी या स उसमें शायद एक तो बिल्डिंग में क्या हुआ वो दिखे और दूसरा अगर वो उसी टाइम के खींचे हुए तस्वीरें होंगी तो शायद उसमें कुछ लोग का इदर उदर भागना वो भी शायद दिखे पर इसके बारे एक मिंटर रिजलूशन में तो आराम से दिख अब सरकार के उपर है कि वो उसको रिलीस करते हैं या नहीं करते हैं तो मेरे ख्याल से एरियल फोटोगरफी सैटलाइट इमेजरी की कोई कमी नहीं होगी बादल होंगे राप में वगरा वगरा कुछ भी हो पर आपके पास काफी कुछ सबूत होगा जो अबी तक आप अपने कारण से आपने ये तै किया कि हम इसको अभी रिलीस नहीं करेंगे पर जितना और अंतर राष्ट्रे सूत्रों से ये निकल के आया है लग रहा है वो दिखाते हैं कि जो चत है बिल्डिंग का वहां पे कुछ डैमेज हुआ है कुछ चेद से नजर आते हैं उसमें ज वो जिसे कहते हैं पेनेटरेशन बॉम यानि कि सीधा जाके वो पूपते नहीं है पर वो जमीन के अंदर जाके फिर वहां पर पूपते हैं अगर उस प्रकार के बॉम हो तो वो हजार किलो इत्यादी के एक्स्प्लोजिव के नहीं होंगे काफी कम के होंगे और डैमेज भी कम होगा शायद उसके वजाए से दिवारें नहीं गिनी होंगी पर अगर वो वाले टाइप के बॉम हैं तो उसमें कितने आदमी मरे होंगे नहीं मरे होंगे कितना डैमेज होगा वो भी शायद थोड़ा कम साइड पे होगा नौट बाहर के साइड पे इतना हम अभी तक कह स सकते हैं इससे जादा आज तक हम कह नहीं सकते क्योंकि वायू सेना ने बॉम के डीटेल अभी तक नहीं बताए और सैटलाइट इमेजरी ना तस्वीर हमारे हाथ में अंतराश्ट्रे सैटलेट इमेजरी जो है उससे यह बात उस जाहिर है कि बहुत बड़ा डैबिज वह है और हिंदुस्तान की पहले की सूत्रों के मताबिक जो कहा गया था कि वह गल्वनाइजड जी आई शीट के च्छत थे उसको रिपेर कर लिए दो दिन में रखता अब यह इसके बारे में हम कुछ कह नहीं सकते अगर वह रिपेर कर लिया तो आपको छेद भी नहीं दिखा तो यह सब देखते हुए वहां पर कितने लोग मरे नहीं मरे ग्राउंड रिपोर्टिंग की हिसाब से भी कोई तद्वीर हमारे पास नहीं आ रही है एंटियारों का एक स्टेट्पेंट रहा कि 300 मोबाइल वहां एक्टिव थे यह भी सोर्सेस के मुताबिक है क्योंकि 300 तो यह भी लगता मनगरंथ सोर्सेस की बाते हैं सिरफ एक चीज है जो आज सुबह तक की खबर के मुताबिक उस इलाके के जाबा टोप के पास जहां यह मदरसा है उसमें जो पहाड़ी सड़क है जो उपर जाती है पाकिस्तानी फोज ने अभी तक वहां पे अंतर को जाने नहीं दिया तो अगर जाने नहीं दिया कुछ तो कारण होगा कि वह जाने नहीं दे रहे अगर जैसे पाकिस्तानी फोजी स्पोक्समन उनके सरकारी प्रवक्ता कह रहे हैं कि वहां पे केवल तीन-चार पेड गिरे हैं पाकिस्तान यह सोच रहा है कि अंतर प्यावरंड के ऊपर हमले का एक कंप्लेंट दर्ज करें एको टेररिजम और ये भी कहा है कि वहां पर एक कववा मरा है तो केवल अगर वो कववे को भी दिखा देते हैं अंतर राश्ट्रे सुत्रों को तो भी एक टीज होता है पर वो अभी तक रोक रहे हैं इसका मतलब कही नहीं कहीं कुछ तो हुआ होगा शायद वो उतना ना हुआ हो जितने हमारे राजनितिक लोग उसको ज्यादा बढ़ा चड़ा के बोल रहे हैं और हो सकता है उतना कम भी ना हुआ हो जो पाकिस्तानी फौजी और सरकारी तर्ट कह रहे हैं पर उन्होंने पहले रॉयटर्स क फौज मंदरासा को अभी तक जैश महमद मंदरासा को कबज अपने कबजे में ले लिया है और यह एक जैश महमद के लीडर्शिप को भी उन्होंने अरेस्ट किया है तो वो तो अलग कहानी है बड़ अगर हम यह एर स्ट्राइक्स पर वापस आते हैं तो आप जो कह रहे थ था कि वो सपाइस पॉड्डस थे और हजार केजिकर लेजयर गाइडड बॉंब्स थे तो अब यह जो भी है इस साटलें ऑबिजरी के बाद साफ है की थजार केजी के तो लेजर गाइडड बॉंबस नहीं हो सकते और सोर्स अगाइन सोर्स कि तरफ से यह कहा जा रहा है pच से सतर केजी की म्यूनिशन थी तो यहां भी कोई साफ तजवीर नहीं है हमने इस्तिमाल किया किया है और आखरी बात आपको यह कहना चाहूंगा चाहे कि इंडियन एयरफॉर्स हो चाहें पाकिस्तानी एयरफॉर्स हैं दोनें अगर एस्कलेशन को एक हद तक ले जाने दिया उसके बाद जाना नहींड आगी चाहते तो यह लॉजिक बनता है कि दोनों ज्यादे डैमेज नहीं चाहते थे कम से कम इनसान की जान की तो पाकिस्तान के मताबिक उन्होंने लॉक किया डिफेंस टारगेट्स को बिलिटरी टारगेट्स को लोजिस्टिक्स टारगेट्स को पर एम्टी ग्राउंड में उन्होंने अपने मिजाईल दागे और यह भी हो स कैजुल्टिस का उनकी भी इरादद ही था ये भी एक सापोजिशन हो सकता है मैं मेरा तो मानना है कि यही अगर लगाया जाए तो यही सवी अनुमान होगा कि सामरिक रूप से क्यों बाला कोट में ये बंबारी की कितना किया नहीं किया मुझे लगता है इसको करने का मकसद एक तो राजनीतिक दल को अगर आप छोड़ दें कि भाजपा क्या कहती है सरकार क्या कह रही है चुनाओ को मन में रखते हुए वो क्या कह रही है सामरी ग्रूप से अगर वायू तो वायू सेना ने जाके ये दिखाया है कि अगर अगली बार ऐसे चीज़ हो तो भारत यहां तक आक्शन लेने के लिए तयार है और च्छमता रखती है कि पाकिस्तान के अंदर केवल पी-ो-के के अंदर नहीं पाकिस्तान के अंदर जाके भी हम मार सकते हैं ये च्छमता और तयारी हमने दिखा दी मेरे खालद से सामरी क्रूप से यह है चाहे वो उसमें कुछ डैमेज हुा हो, कितने आदमी मारे हो नहीं हुए, मकस्द ये था मेरे खालद से और वो दिखा दिया, उसके बदले मेें पाकिस्तान ने भी दिखा दिया कि अगर आप कह रहे हो कि एक जिसे अंग्रेजी में कह रहे है न्यू नॉर्मल कि आइंदा से भारत इसके लिए तयार है और हो सकता है अगली बार भी कुछ अगर गुस्पैटी कुछ चीजें हो तो भारत वापस जाके वहां पर मार सकता है तो पाकिस्तान ने कहा अगर आप आके मार सकते हो तो हम भी उसके खिलाफ आके आक्शन आपके यहां भी आके मार सकते हैं तो उनका न्यू नॉर्मल वहां पर भी उनका भी नूर्मल उन्होंने भी साफ़त कर दिया अब इसमें खत्रा यह है अगर अब न्यू नॉर्मल एक जगड़े के तौर पे फौजी एक्शन और रियाक्शन के तौर पे न्यू नॉर्मल अब एक उन्चे स्थर पे हो रहा है तो इसके अंदर भी एक खत्रा है कि अब तो न्यू नॉर्मल हो गया कि आपने जाके अंदर मारा अगला न्यू नॉर्मल होगा कि आप पांच जग़े मारोगे तो वो भी पांच जग़े मारेंगे अगला हो भारत ने उसके अंदर एक खत्रा इन बिल्ट है एक बना हुआ है उसके अंदर कि अगर आप उसको चड़ाएंगे अगले लेवल तक तो खत्रा ये होता है कि ये चड़ते रहे के ये आगे आगे और बढ़ता रहे और उसके अंदर जंग का खत्रा ही जंग के साथ साथ दोनो न्यूक्लियर देश हैं तो सिर्फ हमारे साउथ एशिया का खत्रा नहीं बलकि पूरे विश्वग खत्रा है अच्छा इसके साथ एक जुड़ी हुई चीज और है कि ये न्यू नॉर्मल भारत ने दिखाया कि चलिए हमने पाकिस्तान के अंदर जाके बॉम गिराया च्छमतार रखते हैं और हम तयार हैं पर इसके इसको देखके अमरीका हो यूरप हो अन्य देश हो वो भी इसमें हैं डरे हुए हैं कि वही कहीं यहां पे एक युद की तरफ ना बढ़े तो वो जल से जल दो तीन दिन के अंदर उन्होंने यहां पे ठंडा करने का काम किया उसमें और शायद भारत का ये भी मनसा थी कि इस से पाकिस्तान के उपर जैशे मुहमद इस प्रकार के जो आतंकवादी ग्रूप हैं कि उन पे एक्शन ले इसके लिए अंतर राश्ट्र स्तर पे भी दवाओ पाकिस्तान पे बनें तो हो सकता है ये एक पॉजिटिव एक अचीवमेंट है भारत के लिए पर इसका एक उल्टा पहलू भी है और वो है कि जितना आप अंतर राश्ट्रिय ग्रूप्स को खास करके सामराजवादी देश जैसे अमरीका है जिनों ने अलकाइदा और उसके समर्थक जितने आतंकवादी ग्रूप से उनको पैदा किया उनको सपोर्ट किया उनको आप अमंतरित करते हैं तो आप एक तरह से कश्मीर के इश्यू को लेके भी आप उनको अमंतरित कर रहे हैं कि आप इसमें आईए और धखल कीजिए जो भारत एक इस तरफ कहता है कि यह हमारी विदेशनीती नहीं है हम सिर्फ हिंदुस पाकिस्तान और इंडिया के बीश को और किसी के बीश को लिए और हम तो कहतें इंटर्नल इश्यू है बट जितना अभी तक पाकिस्तान और भारत के बीश में पिछले 20-25 साल में मुटबेड हुई है कारगिल से लेके आज तक वो ये दिखा रहा है कि जितना भी आपके बीच में मुटबेड होता है भारत की भी कोशिश ये रहती है कि वो अमरीका के पास जाके या अंतर राश्ट्रिय और अन्य देशों के पास जाके कहते हैं आप जल्दी आईए और पाकिस्तान और उनको ठंडा कीजिए और इस जगड़े को जल्दी से सुझ जाईए क्योंकि भारत और पाकिस्तान के बीच में कोई ऐसा मेकेनिजम नहीं है जिसको कि हम मान के चलें कि इसके वज़े से हम इसको कंट्रोल करता हैं तो कंट्रोल करने के लिए हम भी चाहते हैं कि आंतर राश्ट्र इसके बाद देश नहीं सौड़े रही हम बुला रहे हैं सुलाह करने के लिए और यह लोग टेरर इंटरनाशनल की जो बात अब कर रहे थे यह उनमें पूरे तरह से जुड़े हुए थे सिर्फ उस वक्त नहीं जबकि वहां रश्या सौविट यूनियन अफगानिस्तान मे भी इनके एक पूरा इसके साथ इनके एक ताल्बे रहा है इसके बाद वर्ल्ट्रेट टावर्स गिरने के बाद भी सीरिया में एराक में एक इनकी सांड़ गाट रही है तो यह देखते हुए आप एक तरह तो उनको ही आप कहरें मद्धस्ता करने के लिए दूसरी बात कि टेरर इंटरनाशनलाइजड होगा पर कश्मीर इंटरनाशनलाइजड दी होगा यह जो है दूसरे बुल्क इतना आसानी से मानेंगे नहीं वो कहेंगे हम मद्धस्ता कर रहे हैं पर आपको कश्मीर भी बिवात करना है और यह जो हम कह रहे हैं कश्मीर में हम कुछ बात करेंगे, सिर्फ पाकिस्तार और टेर्ल करेंगे, यह लगता है कि इंटर्नाशनल स्टर पे यह चलाना मुश्किल है. बहुत मुश्किल है. इसमें आखर में एक चीज़ यह कहना चाहता हूं, अभी तक जतनी चच्चा हुई है, वह बाला कोट में भारत के वायु सेना ने क्य किया इस पे बात हुई है जो पाकिस्तान ने उसके खिलाफ जो चंद दिनों के बाद एक्षिन लिया मेरे ख्याल से वह अगले दिन ही वह हमने बहुत कम एनलाइस किया है कि यह हमारी रक्षा की क्षमता डिफेंस प्रिपेरेडनेस सेक्यूरिटी अलॉंग दे बॉर्डर इस इसके बारे में भी मुझे लगता है कि अनलिसिस होनी चाहिए कि जितना हम कह रहे हैं कि देखिए हम इतनी आसानी से पाकिस्तान के अंदर गुसे उतनी ही आसानी से पाकिस्तान भी तो आपके यहां गुसी तो इसके बारे में भी मेरे ख्याल से सोचना बहुत ज़रूरी है तरने बाद रगू हमारे साथ होने के लिए और हमको बताने के लिए इसकी पूरी पिक्चर जो है इंडिया पाकिस्तान की इस जंग का जो हवा चली थी उसको समझाने के लिए और इसकी लार्जर स्ट्रिटीजिक इशू जो हमारे सामने है उसको रखने के लिए आज नियूस झाल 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 झाल